हेलो फ्रेंड्स, एक काम करना भाई, आपका कोई भी सीनियर हो, किसी ने भी भाई अगर CAT में 99 परसेंटाइल अचीव करी हो या फिर किसी का इंटरव्यू देखना और उससे पूछना कि भाई कितनी बार ऐसा हुआ था कि उसको ये फीलिंग आई थी preparation के time that I want to quit. भाई बिल्कुल एग्जैक्टली वही फीलिंग है जो आज के डेट में आपको आ रही है कि सर अब हमसे नहीं हो सकता, हमने बहुत मेहनत कर ली, जिस preparation के साथ हमने स्टार्टिंग की थी वो वहां पे कंटिन्यू नहीं कर पाए, ऑफिस का वर्कलोड बहुत ज्यादा हो गया, कॉलेज का प्रेशर हो गया, बीच में असाइनमेंट्स आ गए, इंटरनल्स आ गए, मैंने जहां पे preparation का सोचा था वहां तक मैं कर ही नहीं पाया, मॉक पे मेरे नंबर नहीं आ रहे हैं, मैं डिप्रेस्ड हूं, अब मैं छोड़ना चाहता हूं, now I want to quit, मैं नेक्स्ट ईयर देखूंगा क्या मुझे करना है क्या नहीं करना, बट इस साल मेरे से CAT नहीं हो सकता। तो भाई आपके लिए एक लेटर लिखा है, एक इंपॉर्टेंट चीज लिखी है जो शायद आपको एकदम राइट ट्रैक पे अलाइन कर देगा। एंड जिनके भी दिमाग में एक फीलिंग है that I want to quit या मेरे से नहीं हो पाएगा, उनके ये सारे के सारे डाउट्स जो सेल्फ डाउट्स हैं वो दूर हो जाएंगे। एंड मे बी आप और मैं भाई आज से स्टार्ट करेंगे अपनी पढ़ाई एंड जो हमारी ड्रीम परसेंटाइल है उसको हम अचीव करेंगे। तो भाई वीडियो एंड तक देखेंगे, काफी सारी चीजें मैंने यहाँ पे बोली है जो शायद आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेगी। So my name is Saurabh Kothari, let's start. सबसे पहले भाई आप कोई भी चैंपियन देख लो, इस दुनिया का किसी भी चैंपियन से बात कर लो, किसी का इंटरव्यू पढ़ लो, एक टाइम ऐसा आता है कि हम डेली एक ही चीज करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, डेली सुबह उठ रहे हैं, एक टॉपिक पढ़ रहे हैं, उसके प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, नेक्स्ट डे मॉक दे रहे हैं, उसका एनालिसिस कर रहे हैं, रिपीट हो रही है चीजें, इतना बोर हो गए, इतनी मोनोटोनस हो गई, कोई एक्साइटमेंट नहीं बची। एंड एक टाइम पे आके हमें लगता है यार leave it, just quit it and go to hell, मुझे नहीं करना। लेकिन इसमें आप एक चीज समझो, अगर 100% लोग हैं, इन 100% लोगों में से भाई 95% लोग quit कर देते हैं एंड 5% ऐसे लोग हैं जो इस डिफिकल्ट फेज को ओवरकम करते हैं, चैंपियन बनते हैं। एक बहुत बेसिक सी चीज सोचो, आपको और मुझे एक चीज समझनी पड़ेगी यहां पे कि आपको भी भागना आता है, मुझे भी भागना आता है और भागना बोल्ट को भी आता है। Everyone knows how to run but not everyone is an athlete. भाई क्या हम रेस कर सकते हैं? नहीं। तो इसका मतलब क्या है, भागने में क्या उसने दिमाग लगाना था, हमें भी पता है ऐसे भागते हैं, लेकिन why this person is world's superstar, क्यों इन्होंने back to back gold medal जीते? क्योंकि जब हम लोगों ने उस चीज को सीरियसली नहीं लिया, हमें पता था क्या सही है क्या गलत है। ये वो लोग हैं जिन्होंने डेली एक ही चीज, एक ही चीज बार बार करी है। भाई ऐसा नहीं है ओवरनाइट सक्सेस मिलती है, they are repeating the same daily routine every day for the moment कि वो चैंपियन बनना चाहते हैं। तो if you want to become champion, जो तुम्हारी नेगेटिविटी है कि हमें ये छोड़ना है, you do not have to quit. What is the difference? भाई क्या डिफरेंस है जो 5% स्टूडेंट है जो टॉप परसेंटाइलर्स होते हैं एंड बाकी 95% लोग जो टॉप परसेंटाइल में नहीं ला पाते या फिर वो ड्रीम परसेंटाइल नहीं ला पाते, क्या वो टैलेंट का प्रॉब्लम है? क्या वो हार्डवर्क का प्रॉब्लम है? क्या वो स्मार्ट वर्क का प्रॉब्लम है? नहीं। The only answer is perseverance. भाई अगर आप कंसिस्टेंट हो ना, अगर आप एंड मोमेंट तक भी कंसिस्टेंट हो कि मुझे करना है, चाहे हो रहा है चाहे नहीं हो रहा, I want to continue.
Definitely you will get result. Always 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 remember that winner is the loser who tried once more time and refused to quit. All winners are losers. वो बहुत बार फेलियर हुआ है, बहुत बार उनके मॉक्स में नंबर नहीं आए, जिनकी भी 99 परसेंटाइल है उनकी कभी पहले मॉक में 100 परसेंटाइल 99 परसेंटाइल नहीं आती थी, but they refuse to quit. उन्होंने कहा we will prepare hard, we will put all our heart and soul, we will put our best of efforts, and वो इस चीज को रिपीटेड बेसिस पे करते रहे टिल द टाइम एग्जाम था, and then they become champions. और जो बाकी लोग पीछे रह गए वो भी वही preparation थे, बट उन्होंने बीच में छोड़ दिया। तो अभी इस मोमेंट पे आप छोड़ोगे नहीं। हाँ मुझे पता है नेगेटिव थॉट्स हैं, तो वही क्वेश्चन निकल के आता है कि sir what to do when you are in the zone of negativity. हमें लग रहा है यार हमारे फ्रेंड्स कह रहे हैं तब दो महीने बचे हो ही नहीं सकता, 99 परसेंटाइल थोड़ी आती है, क्या करोगे, अपने गोल्स को कैसे अचीव करोगे? भाई you have to become deaf. Deaf का क्या मतलब हुआ भाई? डेफ का मतलब होता है कि भाई आपको अब कुछ नहीं सुनना, you have to be 100% focused. भाई एक बहुत छोटी सी आपको स्टोरी सुनाता हूं, इस स्टोरी से काफी ज्यादा इंस्पिरेशन मिलेगी। There were frog race, frogs का कंपटीशन होता है, वो लोगों को कहा जाता है कि एक आपके सामने टूर्नामेंट है, तो सब लोग अपने बड़े-बड़े फ्रॉग लेके आते हैं, उनको ट्रेनिंग करते हैं और उन सारे के सारे फ्रॉग को वेल में डाल देते हैं और इस कुएं में से इन फ्रॉग को निकलना होता है, ठीक है। अब क्या होता है, सारे के सारे फ्रॉग इसके अंदर आ गए हैं एंड जितने में एक बहुत गरीब सा इंसान होता है उसे रोड पे एक फ्रॉग मिलता है एंड भाई वो फ्रॉग को कहता है कि मुझे भी अपने फ्रॉग को इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कराना है। और पार्टिसिपेशन में है क्या, कंपटीशन में है क्या कि सारे के सारे फ्रॉग जो है वो वेल के अंदर होंगे और किसी भी एक फ्रॉग को वेल के बाहर निकलना, जो निकल जाएगा वो जीत जाएगा। तो भाई अब क्या होता है, एक ही टूर्नामेंट स्टार्ट होता है, सारे के सारे जो फ्रॉग है वो इस वेल के अंदर जा चुके हैं, लेकिन वेल के अंदर से बाहर आना इज इंपॉसिबल, उनको बहुत डिफिकल्ट लगा। तो इतने ट्रेन ट्रेन फ्रॉग्स थे, जो काफी सारे लोगों के फ्रॉग्स थे, वो सारे के सारे फ्रॉग स्ट्रगल करने लगे, स्ट्रगल करने लगे। आफ्टर अ मोमेंट उन्होंने क्या करा, गिव अप कर दिया। काफी सारे फ्रॉग ने गिव अप कर दिया एंड काफी फ्रॉग ट्राई कर रहे हैं, वो थोड़ा सा ऊपर चढ़ रहे हैं, फिर वो नीचे गिर रहा है, फिर दूसरा वाला ऊपर चढ़ रहा है, वो नीचे गिर रहा है, एंड इस तरह से सारे के सारे फ्रॉग नीचे गिर गए। किसी के चोट लग गई है, किसी के भाई ब्लीडिंग होने लगी है, लोगों ने गिव अप कर दिया, ये हो ही नहीं सकता। लेकिन एक फ्रॉग ऐसा था जो बार बार ट्राई कर रहा था। वो फ्रॉग कौन सा था? वो फ्रॉग था जो एक गरीब इंसान का फ्रॉग था जिसे रोड पे मिला था। ये फ्रॉग ऊपर चढ़ रहा है, ऊपर चढ़ रहा है, फिर नीचे गिर रहा है। जब ये नीचे गिर रहा है तो नीचे वाले फ्रॉग जो है, जो गिरे हुए फ्रॉग है, वो चिल्ला रहे हैं, भाई तू ऊपर क्यों जा रहा है, तू और चोट लग जाएगी, तू ऊपर निकल ही नहीं सकता, इस वेल से बाहर नहीं निकला जा सकता, दिस इज इम्पॉसिबल, सब चिल्ला रहे हैं। लेकिन ये फ्रॉग जो है फिर से चढ़ता है, ये फिर से ट्राई कर रहा है, फिर से ट्राई कर रहा है, फिर वापस गिरता है, फिर इसका चोट लगती है। जितने फ्रॉग नीचे वो कहते हैं भाई क्यों क्यों कर रहा है ऐसा, बेकार में तेरे को और ज्यादा एक्सीडेंट हो जाएगा, कोई पॉइंट नहीं है, वाई आर यू ट्राइंग। अब जो लोग ऊपर खड़े हैं, जो लोगों के फ्रॉग्स हैं, वो लोग भी देख रहे हैं यार ये फ्रॉग बहुत ज्यादा ट्राई कर रहा है, इसकी चोट लगी जा रही है, लगी जा रही है। अब ऊपर से भी लोग चिल्ला रहे हैं भाई तू मत कर, डू नॉट डू इट, नहीं आ सकता तू बाहर, जब ये कंपटीशन खत्म होगा सारे फ्रॉग्स को बाहर निकालता जाएगा, जस्ट लीव इट। लेकिन ये फ्रॉग ट्राई करता जा रहा है, ट्राई करता जा रहा है, ट्राई करता जा रहा है, एंड एक मोमेंट पे ये फ्रॉग बाहर आ जाता है and this frog wins the competition.
अब ये जो गरीब इंसान है ये अपना फ्रॉग लेके जाने लगता है एंड जितने भी बाकी लोग हैं वो सोचते हैं हमारे इतने ट्रेन फ्रॉग्स थे, हमारे इतने अच्छे फ्रॉग्स थे, तब भी वो बाहर नहीं आ पाए, और ये गरीब सा फ्रॉग था जो इसे रोड पे मिला था वो कैसे बाहर आ गया। तो ये सोचते हैं कि इस गरीब इंसान ने कोई बहुत ज्यादा इसे ट्रेनिंग दी होगी, तो वो इसके पास जाते हैं और इससे पूछते हैं ऐसा तुमने इसे क्या ट्रेन किया था कि आपका फ्रॉग बाहर आ गया। तो इसने कहा मैंने कोई ट्रेनिंग नहीं दी, मैंने कुछ नहीं बताया। तो फिर, तो फिर मेरा जो फ्रॉग है ही इज डेफ, वो सुन नहीं सकता, वो बहरा है। तो जब नीचे के लोग ये चिल्ला रहे थे कि तू नहीं कर सकता, तू चोट क्यों ले रहा है, तो इसे लग रहा था इसे मोटिवेट कर रहे हैं कि तू कर सकता है, तू कर सकता है। और फिर जब आप लोगों ने कुएँ के ऊपर से और चिल्लाना शुरू करा तो इसको लगा कि भाई अब ऊपर वाले लोग भी कह रहे हैं तू कर सकता है, तो इतना मोटिवेटेड हो गया एंड ये बाहर आ गया। The objective, the conclusion of this story that you have to become deaf to all the kind of negativity. आपको सिर्फ अपने काम पे फोकस करना है and just like this frog, हो सकता है आपके मॉक में नंबर नहीं आए, हो सकता है भाई बार-बार अपने रिजल्ट्स अचीव नहीं कर पा रहे हो, but if you are consistent and if you have become deaf to negativity and if you are focused just like Arjun, you will definitely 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 get through. Trust me on this. भाई आपकी नेगेटिविटी यही है कि आपको लोग कह रहे हैं तू नहीं कर सकता, सोशल मीडिया कह रहा है तू नहीं कर सकता, एक महीने में कुछ नहीं हो सकता, दो महीने में कुछ नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? ये बात वो लोग बोल रहे हैं जिनका खुद ही नहीं हुआ। Are you getting my point? तो you have to become deaf to all kind of negativity. आपको कुछ नहीं सुनना है इस फ्रॉग की तरह, आपको बस अपना गोल की तरफ फोकस करना है कि मुझे इस कुएँ से बाहर निकलना है, मुझे अपने CAT एग्जाम को क्रैक करना है। The only sole focus. And अगर आप उस पर डिटरमाइंड हो तो trust me on this, you will definitely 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 get through. इसके बाद क्वेश्चन आता है sir how to find the right set of motivation. आपने ये बता दिया मोटिवेटेड रहना है। मोटिवेटेड रहने के लिए हमारे सामने चैलेंज पता है क्या आता है? हम डेली सुबह उठते हैं, अपना सिलेबस देखते हैं क्या करना है, और क्वेश्चन निकल के आता है ये कैसे होगा। भाई इतना सारा सिलेबस है सर कैसे होगा, मेरे तो क्वांट में इतना कुछ रह रहा है, एलआर में मुझे एडवांस एलआर नहीं आता, एलआर बेस्ड डीए नहीं आता, वोकैबुलरी में आरसी नहीं होता, sir how to do it. जितनी बार आप how to do it सोचोगे उतनी बार आपको वो काम डिफिकल्ट लगेगा। Nothing in this world is difficult if you break down in smaller task. आपको ये नहीं सोचना ओ my God arithmetic बचा है, ज्योमेट्री बचा है, मॉडर्न मैथ बचा है, मुझे 25 मॉक्स देने हैं, एनमैट आ रहा है, स्नैप के पेपर की नोटिफिकेशन आ गई, आईएफटी हो गया, क्लटर हो जाएगा सब कुछ, और ज्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा, और ज्यादा बॉदरेशन क्रिएट हो जाएगी। So what to do? You just have to think, you just have to focus why you want to do it. The moment you started preparing for this exam, आपका ड्रीम क्या था? That you want to settle into one of the best B school, maybe it can be I M, F M S, S P Jain, कोई भी आपका कॉलेज हो सकता है। उसके बाद आपकी लाइफ कैसे चेंज हो जाएगी? You will be studying in one of the best B school, you will be getting one of the best placement in India, you will be at a very good career. ये चीज सोचो।
This will inspire you. The problem with motivation is that कि एक दिन का मोटिवेशन होता है, दो दिन का मोटिवेशन होता है, वीडियो देख के एकदम मोटिवेटेड हो गए, पंप्ड अप हो गए, दो दिन बाद फिर डिमोटिवेटेड हो गए, फिर आपको मोटिवेट करो, that is not going to work. So what you have to do, you have to find the inspiration why you want to do it, because once I do it, I will be in the best college, I will be having the best career, I will be getting the best placement, and that is why we have to do it. Are you getting my point what I'm saying? भाई अभी जो आपका फोकस होगा, your focus has to be on why you want to do it and not on how to do it. How के साथ हमें काम नहीं करना है, हमें ये देखना है कि कैसे अपने काम को ब्रेक डाउन करना है। The moment you start breaking down your task, that is the moment you have taken a step in the ladder of success. Trust me on this. Are you getting my point? तो सर अब हमें ये क्लियर हो गया कि अब हम वापस पंप्ड अप हैं, हमें बेस्ट कॉलेज में जाना ही जाना है, कुछ हो जाए, and we are not going to accept defeat until we compete. जो मैंने आपको गोल्डन मंत्र बताया है, you have to become a deaf frog now onwards. You will not listen to anyone who will say दो महीने में नहीं हो सकता, तीन महीने में नहीं हो सकता। ऐसे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने भाई दो महीने क्या लास्ट के एक महीने भी तैयारी करके उन्होंने CAT क्रैक किया है। नॉट बिकॉज कि भाई उन्हें बहुत कुछ आता है, जस्ट बिकॉज उनको करना था, दे वांटेड कि मुझे इस एग्जाम को किसी भी कंडीशन में निकालना ही है, there is no other option. And यही मोटो आपका होना चाहिए। And repeating the same thing, we are not going to accept defeat until we compete. So all the very best, thank you so much, take care. And कोई और डाउट है तो इस नंबर में मुझे whatsapp कर दो। And I am sure this video motivated you a lot, inspired you a lot, तो share it with your friends, ताकि जो भी लोग CAT preparation कर रहे हैं they get a boost, they get pumped up and they restart their preparation. All the best.